नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका defence gallery में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दोस्तों अर्मेनिया और अजरबैजान के बीच में छिड़े हुए वॉर के बारे में। हाँ दोस्तों, इसे हम वॉर ही कह सकते हैं। 2020 का फुल फ्लेज्ड वॉर इसे हम कह सकते हैं, जो कि दो देशों के बीच में हो रहा है। ये वॉर क्यों हो रहा है, इसमें क्या हुआ है, ये सब कुछ जानने से पहले आपको ये जानना ज़रूरी है कि एक्चुअल में ये वॉर का कारण क्या है। तो इस वॉर का कारण अगर देखा जाए दोस्तों, तो अर्मेनिया और अजरबैजान इन दोनों के बीच में कहने को एक डिस्प्यूटेड रीजन है, जिसे कि नागोर्नो काराबाख के नाम से जाना जाता है। ये आप मैप में देख सकते हैं। तो इसी रीजन पे ये लड़ाई हो रही है और इसी रीजन की वजह से इन दोनों देशों में आए दिन कुछ ना कुछ होता रहता है और ये बिल्कुल ही डिस्प्यूटेड रीजन है। इस पे आगे बढ़ूं कि ये क्यों होता है, इससे पहले मैं आपको बता दूं कि अर्मेनिया और अजरबैजान ये दोनों ही पहले सोवियत यूनियन का हिस्सा थे, लेकिन जब सोवियत यूनियन कोलैप्स करा तो उसके बाद ये दोनों अलग-अलग देश बन गए। अब ये जो आपको नागोर्नो काराबाख दिख रहा है इस मैप में, आप देख के ये सोच सकते हैं कि ये तो अर्मेनिया से काफ़ी दूर है, उनकी टेरिटरी से अलग एक रीजन है, तो फिर वहाँ पे अर्मेनिया जाके कैसे लड़ाई कर सकता है। तो एक्चुअल में ये मैप दोस्तों गलत है। ये मैप जो आपको दिखाई दे रहा है अब आपकी स्क्रीन पे, ये मैप आपको सही दिख रहा है। इसमें जो ब्राउन कलर या चॉकलेट कलर का पोर्शन आपको दिख रहा है, इस पोर्शन में एक्चुअल में ये पोर्शन है अजरबैजान का, लेकिन इस पे अर्मेनिया का कब्जा है। तो अर्मेनिया ने इस पूरे एरिया को आप देख रहे हैं कब्जा किया हुआ है, जिसने घेर के रखा हुआ है नागोर्नो काराबाख को। क्यों घेर के रखा हुआ है? तो उसका कारण ये है कि नागोर्नो काराबाख एक्चुअल में दोस्तों जो इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज्ड है ये जगह, तो वो रिकॉग्नाइज किया गया है इंटरनेशनल कंट्रीज ने, अजरबैजान का पार्ट इसको बताया गया है। लेकिन यहाँ पे जो लोग रहते हैं वो रहते हैं एथनिक अर्मेनियन, तो यानी कि ये अर्मेनियन लोग ही आप समझिए यहाँ पे रहते हैं। और ये रीज़न एक ऑटोनोमस रीज़न है करंट में, यानी कि ये रीज़न खुद ही खुद को गवर्न करता है। ना ही यहाँ पे अजरबैजान की सरकार है, ना ही अर्मेनिया की सरकार है। लेकिन क्योंकि यहाँ पे अर्मेनियन लोग रहते हैं तो अर्मेनिया का यहाँ पे आप एक तरीके से कह सकते हैं इनडायरेक्टली फुल कंट्रोल है, और अर्मेनिया इसे अपना ही पार्ट एक तरीके से आप समझ सकते हैं कि बताता है, क्योंकि उसको पता है कि फ्यूचर में जब ये डिस्प्यूट कभी खत्म होगा और अगर लोगों के हिसाब से देखा जाए तो जो नागोर्नो काराबाख की पब्लिक है वो अर्मेनिया में ही रहना पसंद करेगी। तो इसलिए अर्मेनिया पूरी तरीके से सपोर्ट करता है, क्योंकि वहां पे अर्मेनियन लोग ही रहते हैं। तो ये आपको समझ में आ गया कि इस वजह से, इस रीजन के वजह से डिस्प्यूट होता है अजरबैजान और अर्मेनिया के बीच में। अब यहाँ पे इशू क्या हुआ है करंट में, तो डिस्प्यूटेड रीजन है तो आए दिन कुछ ना कुछ होता है, लेकिन फिलहाल दोनों कंट्रीज एक दूसरे पे ब्लेम कर रही हैं कि आपने वॉर स्टार्ट किया है तो आपने वॉर स्टार्ट किया है। फिलहाल तीनों जगहों पे, यानी कि अर्मेनिया में, अजरबैजान में और नागोर्नो काराबाख, इन तीनों ही जगहों पे अभी मार्शल लॉ लगा दिया गया है, यानी कि उन देशों की मिलिट्री का पूरा शासन वहां पे चल रहा है ताकि कोई भी पत्ता इधर से उधर ना हिले।
अब हुआ क्या है तो जो नागोर्नो काराबाख है उन लोगों ने ये क्लेम किया है, वहां की जो कैपिटल सिटी है वहां पे डायरेक्टली शेलिंग्स कर दिया है अजरबैजान ने, उसमें सिविलियन लोग मारे गए हैं। उसके बाद फिर नागोर्नो काराबाख और अर्मेनिया दोनों ही पूरी तरीके से गुस्से में थे, तो इन्होंने फिर अटैक अपना किया और इन्होंने काफ़ी हैवी अटैक किया। आपने अगर मुझे Twitter पे फॉलो नहीं किया है तो आप ज़रूर फॉलो करिए, वहाँ मैंने आपको वीडियो शेयर किया है। एक्चुअल में जो अटैक अर्मेनिया ने किया है अजरबैजान के ऊपर, उसमें आपको दिखाई देगा कि किस तरीके से अर्मेनिया के एटीजीएम्स ने अजरबैजान के कई टैंक्स को तबाह किए हैं। अगर मैं पूरा बताऊं कि अर्मेनिया ने अभी तक क्या क्लेम किया है, तो अर्मेनिया का क्लेम यह है कि अभी तक अर्मेनिया ने अजरबैजान के चार हेलीकॉप्टर्स को मार दिया है, पंद्रह ड्रोन्स को मार दिया है और दस टैंक्स को मारा है। और कम से कम तीन चार अलग अलग तरह के टैंक के वीडियो तो ऑलरेडी इंटरनेट पर वायरल भी हो चुके हैं। तो इस तरह का क्लेम है अर्मेनिया का, जो कि काफ़ी हद तक सही दिखाई देता है। अजरबैजान का ये कहना है कि उन्होंने एक डिसेंट रिप्लाई अर्मेनिया को दिया है। तो ये बेसिकली बात हो गई फिलहाल इस झगड़े की। ये झगड़ा कल नहीं हुआ था, ये पूरी रात भी चला है। अभी आज सुबह का क्या स्टेटस है नहीं कहा जा सकता, लेकिन अभी न्यूज़ ये आई है कि पूरी रात ये सारी चीज़ें वहाँ पे चली हैं, यानी कि वो फुल फ्लेज्ड वॉर की कंडीशन में वो जगह पहुँच गई है। इंटरनेशनल कम्युनिटी की बात की जाए तो दुनिया में इकलौती टर्की ही ऐसी अभी तक की कंट्री निकली है जिसने खुल के किसी एक पक्ष को सपोर्ट किया है। टर्की ने सपोर्ट किया है अजरबैजान को, क्योंकि अजरबैजान एक मुस्लिम मेजॉरिटी कंट्री है और अर्मेनिया एक क्रिश्चियन मेजॉरिटी कंट्री है। तो टर्की इस समय मुस्लिमों का नेता बन के घूम रहे हैं, तो उनका ये सपोर्ट तो जायज था। रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड, यानी कि जैसे आप फ्रांस कह लो, अमेरिका कह लो, रशिया कह लो, उन सब ने यही कहा है कि दोनों कंट्रीज को डिसएंगेज होना चाहिए और बात से अपने विवाद को सुलझाना चाहिए। लेकिन मुझे लगता है अब तो चीज़ें काफ़ी ज़्यादा आगे बढ़ चुकी हैं, अब इतनी आसानी से बात नहीं हो पाएगी। बात की जाए भारत की, तो भारत के रिश्ते दोनों ही देशों से अच्छे हैं। रिसेंटली ही अर्मेनिया ने भारत के साथ एक डिफेंस डील भी की थी, जिसके थ्रू भारत ने अर्मेनिया को स्वाति रडार सिस्टम सप्लाई किया है। और ये स्वाति रडार सिस्टम दोस्तों बहुत दूर छुपे हुए टैंक्स को, आर्टिलरीज को, मोटार्स को डिटेक्ट करता है और आप वहां पे अपने एटीजीएम्स को फायर कर सकते हैं। तो इस तरह का ये रडार है और मुझे लगता है ये काफ़ी अच्छा अर्मेनिया में काम भी करना इसने शुरू कर दिया है। खैर, तो ये सारी बात थी। अब भारत की बात की जाए किसको सपोर्ट करेगा, तो भारत न्यूट्रल रहने वाला है, मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि अर्मेनिया और अजरबैजान इंडिया दोनों से के साथ कोई खासम खास लेना देना नहीं है, ठीक ठीक रिलेशन दोनों है। तो इंडिया किसी के भी पक्ष में नहीं जाएगा और इंडिया का भी यही स्टैंड रहेगा कि दोनों देश डिसएंगेज होके शांति को बहाल करें। एक इंपॉर्टेंट चीज अगर मैं बताऊं आपको और, तो ये है कि जो अर्मेनिया के प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने इंटरनेशनल कम्युनिटी से ये डिमांड किया है कि वो किसी भी तरह टर्की को समझाने की कोशिश करे, क्योंकि टर्की जिस तरह से अजरबैजान को सपोर्ट कर रहा है ये मामले को और ज़्यादा बढ़ा सकता है। तो इंटरनेशनल कम्युनिटी टर्की के ऊपर कैसे रिएक्ट करेगी ये आगे देखने वाली बात होगी। मैं आपको अपडेट ज़रूर करूंगा। फिलहाल के लिए इतना ही। मैं मनीष मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।